Album toolkit के साथ आपको दस हज़ार से अधिक कलर टोन के Action मिलेंगे, जिनका इस्तेमाल आप एल्बम डिजाइनिंग के दौरान कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने खुद के Action का इस्तेमाल भी एल्बम डिजाइनिंग के दौरान कर सकते हैं। ये देखिए कैसे करना है। फिलहाल आप देखिए Action पैनल फ़िलहाल खाली है। मैंने डेस्कटॉप में कुछ सैंपल Action रखे हुए हैं, उन्हें मैं लोड कर लूँगा। आपको बस डबल क्लिक करना है और वो यहाँ पर लोड हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर वो Action लोड हो गया है। मैंने यहाँ पर सेकंड वाले पे क्लिक किया, सेकंड Action भी लोड हो गया है। मैंने यहाँ पर थर्ड वाले पे क्लिक किया, वो थर्ड वाला Action भी लोड हो गया है। तो इन एक्शंस का इस्तेमाल हम लोग कैसे कर सकते हैं एल्बम डिजाइनिंग में, आप ये देखिए। ओके, यहाँ पर इमेज कैटेगरी के अंदर आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रन Action का ऑप्शन मिलेगा। आपको सबसे पहले तो पेज रेडी करना है। ये देखिए मैंने पेज रेडी करके रखा है। यहाँ पर मैंने तीन चार पेज रेडी कर लिया है। ओके, ये एक पेज खाली है, इसे भी मैं रेडी कर लेता हूँ। मैंने तीनों फ्रेम को शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए सेलेक्ट किया। यहाँ पर से मैं तीन फोटोग्राफ्स ले लेता हूँ, एक दो तीन। Right click, fill serial number wise, और सभी फ्रेम्स में serial number wise photo fill हो जाएगी। ओके, तो इन Action का इस्तेमाल कैसे करना है ये देखिए। आपको फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। आप जितने भी फ़ोटो में Action इस्तेमाल करना चाहते हैं उतने फ़ोटो को आप सेलेक्ट कीजिए। जैसे फ़िलहाल मैं इस फर्स्ट और इस सेकेंड, इन दोनों फ़ोटो में Action इस्तेमाल करना चाहता हूँ। यहाँ पर आप जाइए, राइट क्लिक कीजिए, रन Action, ये एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। आपके फोटोशॉप में जितने भी Action लोड होंगे वो सब यहाँ पर शो करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए सिंपल Action, सिंपल Action टू और यहाँ पर सिंपल Action वन ये दिया हुआ है। तो मैंने सिंपल Action सेलेक्ट किया, उसके अंदर यहाँ पर कितने Action दिए हुए हैं, black and white, increase brightness और colour correction. Just for example मैंने ब्लैक एंड वाइट सेलेक्ट किया और यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है कि आप सेलेक्टेड लेयर में Action को रन करना चाहते हैं या फिर ऑल दी लेयर्स में। तो फिलहाल मैंने सेलेक्ट किया है रन ऑन सेलेक्टेड लेयर्स। मैंने ब्लैक एंड वाइट सेलेक्ट किया, प्रोसेस बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा जितने भी फोटोग्राफ्स मैंने सेलेक्ट किया है उसमें वो Action रन हो जाएगा, चाहे आपका कोई सा भी Action हो। ओके, कंट्रोल जेड करके आप वापस जा सकते हैं सिंगल क्लिक में। ओके, फॉर एग्जांपल मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया और ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, यहाँ पर राइट क्लिक करके रन Action. मैंने इस बार सिंपल Action के बजाय यहाँ पर सेकंड सेट सेलेक्ट किया और इसमें ढेर सारे कलर टोन के इफेक्ट्स हैं। मैंने ये सेलेक्ट कर लिया बटर। मैं प्रोसेस बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा जितना भी फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया है उसमें वो Action अप्लाई होते जाएगा और वो वहाँ पर जाके वापस सेट हो जाएगा। ये देखिए, कोई दूसरा फ़ोटो ले लेता हूँ मैं। जैसे ये फ़ोटो मैंने ये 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 तीन फोटोग्राफ सेलेक्ट किया, राइट क्लिक, रन Action, और इस बार मुझे उन सब में ब्राइटनेस बढ़ाना है तो मैंने इंक्रीज ब्राइटनेस का ऑप्शन सेलेक्ट किया, प्रोसेस, तो उन तीनों फ़ोटो में ब्राइटनेस बढ़ जाएगी।
ये देखिए तीनों फ़ोटो में ब्राइटनेस बढ़ गई है। मैं जैसे ही कंट्रोल जेड करूँगा आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। मैंने कंट्रोल जेड किया, ये डिफरेंस आपको पता चल गया है। मैंने दोबारा रन Action किया, यहाँ पर से मैंने सेलेक्ट कर लिया ब्लैक एंड वाइट प्रोसेस, तो वो सेलेक्ट की हुई तीनों फ़ोटो ब्लैक एंड वाइट हो जाएगी। तो इस सॉफ्टवेयर के साथ, Album Toolkit के साथ आपको दस हज़ार से ज़्यादा Action मिलने वाले हैं जिनका इस्तेमाल आप एल्बम डिजाइनिंग के दौरान कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो खुद के Action भी क्रिएट करके उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, ये देखिए, ये जो Action होते हैं Album Toolkit के अंदर के ऑप्शन से इस्तेमाल करने और डायरेक्ट Action से इस्तेमाल करने में क्या डिफरेंस है, आप ये देखिए। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने ये एक फ़ोटो सेलेक्ट किया, ये एक फ़ोटो सेलेक्ट किया, ये एक फ़ोटो सेलेक्ट किया, और अगर मैं यहाँ पर से black and white option, black and white का जो Action है उसे रन करने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पर एरर आएगा। तो आप डायरेक्टली Action को पीएसडी फाइल में रन नहीं कर सकते अपने किसी भी Action को। तो इसलिए यहाँ पर हमने एक ऑप्शन डाल दिया है रन Action का, जो क्या करता है कि एल्बम डिजाइनिंग के दौरान अलग-अलग लेयर्स में भी Action को रन करता है।